Assalmu alikum foodies, welcome back to my channel. और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही बेसिक सा Vanilla sponge. अगर आपको बहुत अच्छी बेकिंग नहीं भी आती तो भी आप ये वाला स्पॉन्ज घर में बहुत इजीली बना सकते हैं। और ये अपना वन के का cake जो है वो भी मैंने बिल्कुल इसी रेसिपी से बनाया था और आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। इसके लिए हमें 120 ग्राम्स मैदे की ज़रूरत होगी और आपको क्या करना है, एक कप मैदा लें और उसमें से वन टेबल स्पून निकाल दें तो ये 120 ग्राम्स मैदा हो जाएगा। 100 ग्राम्स या फिर थ्री फोर्थ कप आपने लेनी है पाउडर्ड शुगर और फोर एग्स की ज़रूरत होगी हमें। और साथ ही साथ जाएगा वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। ध्यान रखिएगा आपने बेकिंग पाउडर ही लेना है, बेकिंग सोडा नहीं लेना। मैदे और चीनी को आपने तीन बार सेपरेटली छान लेना है अच्छी तरह से और अंडे जो हैं वो आपके रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए और बीटर की हेल्प से हम इन्हें बीट करेंगे। और साथ ही इसमें जाएगा हाफ़ टी स्पून वनीला एसेंस। अब हम Vanilla sponge बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चारों अंडे तोड़ लिए हैं और आपने इसकी सफ़ेदी और सर्दी को अलहदा नहीं करना बल्कि इकट्ठे बीट करना है और अच्छी तरह से एक स्पैचुला की हेल्प से इसे निकाल लेंगे और बीटर फुल स्पीड पर करेंगे और इन्हें अच्छी तरह से बीट करेंगे। इसे एक मिनट बीट करने के बाद हम आहिस्ता आहिस्ता इसमें शुगर ऐड करना स्टार्ट करेंगे। आपने सारी शुगर एक ही बार में ऐड नहीं करनी बल्कि इसे टू टू थ्री स्टेप्स में ऐड करना है। आपने इसे at least seven to eight minutes के लिए हाई स्पीड पर बीट करते रहना है और ये आप देख सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो है इसका कलर जो है वो चेंज होना स्टार्ट हो गया है। आपने इसे इतना बीट करना है कि ये बहुत अच्छी सी स्मूथ सी फॉर्म बन जाए। और यहाँ पर मैंने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया और इसकी मैंने स्पीड तेज़ कर दी है ताकि आप लोग जो हैं इसकी ट्रांसफॉर्मेशन देख सकें कि किस तरह ये आहिस्ता आहिस्ता इसका कलर चेंज हो रहा है और आपको टेक्सचर भी फील हो रहा होगा कि इसका काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। और व्यूवर्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो काइंडली इन्हें लाइक किया करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ये जो नीचे रेड सब्सक्राइब का बटन है इसे प्रेस कर दें। ये समझ लें कि ये ख़तरे की अलामत है, इसे रेड नहीं रहना चाहिए, आपने इसे प्रेस करना है और ये ब्लैक हो जाएगा। और ये मेरी मेहनत का इनाम भी होगा और मुझे पता चलेगा कि आप लोग मेरी रेसिपीज़ को पसंद कर रहे हैं। एग्स बहुत अच्छी तरह से बीट हो चुके हैं। अब मैंने इसमें half teaspoon vanilla essence add किया है और थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें हम मैदा ऐड करते जाएंगे और हाथों से इसे फोल्ड करेंगे। ये स्टेप जो है ये बहुत ही क्रिटिकल और इम्पोर्टेंट स्टेप है। इस पर आपने सारा मैदा एक ही टाइम में नहीं ऐड करना बल्कि थोड़ा थोड़ा करके मैदा ऐड करना है और बिल्कुल हल्के हाथों से इसे फोल्ड करते जाना है। अगर इस स्टेप में आपने जल्दबाजी दिखाई तो फॉर्म जो है वो बैठ जाएगी और vanilla cake जो है हमारा वो बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं बनेगा, वो भी ख़राब हो जाएगा। और बेकिंग में आप लोगों ने बिल्कुल भी अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं करना होता। आपको जितनी क्वांटिटी बताई गई है आपने उतनी ही यूज़ करनी होती है। बेकिंग जो है वो बहुत ही क्रिटिकल है, लेकिन अगर आप उतनी ही क्वांटिटी यूज़ करेंगे तो आपकी जो चीज़ है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और ये छोटी छोटी टिप्स जो मैं आपको देती हूँ आप लोग इसका ज़रूर ख्याल रखा करें, ये आपको बहुत हेल्प करेंगी।
अगर आपने एक्सपेरिमेंट्स करने ही हैं तो आप दूसरी तरह की किसी भी कुकिंग में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, लेकिन बेकिंग में किसी भी तरह का एक्सपेरिमेंट जो है वो बेरेबल नहीं है। हमारा वनीला स्पॉन्ज का बैटर जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग एक पैन लेंगे, कोई सा भी मोल्ड लें जिसमें आप cake बनाना चाहते हैं, जिस भी शेप का आप cake बनाना चाहते हैं।
मैंने यहाँ पर राउंड मोल्ड लिया है और ये टू पॉइंट cake बनाने के लिए परफेक्ट है। और अब मैं अपना बैटर जो है सारा इसमें ऐड कर दूँगी और मैंने मोल्ड पर अच्छी तरह से ग्रीसिंग करके इस पर बटर पेपर लगा दिया था। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं बेकिंग पतीले में करती हूँ, oven में नहीं करती, क्योंकि सब घरों में oven नहीं होता। इसका ये मतलब नहीं कि आप लोग बेकिंग नहीं कर सकते, आप लोग किसी भी तरह का cake जो है वो oven के बगैर पतीले में बना सकते हैं। अब इसे हम तीन से चार बार अच्छी तरह से टैप टैप करेंगे ताकि इसमें जो एयर बबल्स हैं वो रिमूव हो जाएं। पतीले में बेकिंग करने के लिए आपको अच्छी तरह से इसे प्री हीट करना ज़रूरी होता है और जैसे ही मोल्ड रखें फ़ौरन से इसका ढक्कन लगा दें। मुझे थोड़ी सी देर हो गई क्योंकि मेरे हाथ में फ़ोन भी था। आप लोगों ने फ़ौरन से इसमें मोल्ड रखना है और इसे फ़ौरन से बंद करना है। और इसकी फ़्लेम जो है ये आप देख सकते हैं कि मैंने बिल्कुल इसे लो फ्लेम पर रखा है, जो दम वाली आंच होती है। और 25 मिनट्स में मेरा cake जो है वो बिल्कुल बेक होकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे डीमोल्ड करूँगी। इसके टेक्सचर से भी आपको इसकी जो है सॉफ्टनेस फ़ील हो रही होगी। अब मैं इस पर से बटर पेपर उतारती हूँ और आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ कि हमारा vanilla sponge कितना ज़बरदस्त रेडी हुआ है।
और ये vanilla sponge मैं घर में भी काफ़ी बार ट्राई कर चुकी हूँ। पहले पहले तो मेरा vanilla sponge बहुत ख़राब हो जाता था क्योंकि परफेक्शन के लिए आपको बार बार ट्राई करने की ज़रूरत होती है। आप लोग लेकिन इस रेसिपी से ट्राई करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपका vanilla sponge पहली बारी में ही बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। क्योंकि जब मैं पहले बेकिंग करती थी तो मैं अपनी तरफ से कुछ ना कुछ बीच में ऐड कर देती थी, जिसकी वजह से मेरा vanilla sponge या कोई भी बेकिंग की चीज़ थी वो ख़राब हो जाती थी। बट मैं अब बिल्कुल एक्यूरेट रेसिपीज़ फ़ॉलो करती हूँ ताकि आप लोगों को भी दिखा सकूँ। अब हम cake को थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और इसके बाद हम इन्हें सोक भी करेंगे। जब vanilla sponge बनाएं तो उसे थोड़ा सा ठंडा होने के बाद फिर ही कट करें तो आपके cake के बिल्कुल भी क्रम्स नहीं बनेंगे और बहुत इजीली ये कट जाएगा। और आप देख सकते हैं कि मैंने इसे थ्री इक्वल लेयर्स में काट दिया है और इसका फॉर्म जो है वो किस कदर ज़बरदस्त लग रहा है। और अब हम इन्हें सॉफ्ट रखने के लिए इस पर शुगर सिरप कोट करेंगे। आप लोग शुगर सिरप भी लगा सकते हैं या आपके पास अगर पाइनएप्पल सिरप है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप सिंपल मिल्क की भी इस पर कोटिंग कर सकते हैं। ओह I am sorry, milk से भी आप इसको सोक कर सकते हैं। और आप लोगों ने इसे सोक बहुत अच्छी तरह से करना है, कंजूसी नहीं करनी इसमें। इसको ये पहले आपको फ़ील होगा कि ये ज़्यादा गीला हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ये इससे बहुत ज़्यादा मॉइस्ट रहता है और सॉफ्ट रहता है। व्यूअर्स, आप किसी भी तरह की रेसिपी ट्राई करते हैं, आइदर कि वो देसी हो या फिर कोई बेकिंग वाली हो, तो आप लोग इन छोटी छोटी टिप्स का ज़रूर ख्याल रखा करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें। Thank you.